Hello Children, Once again I am here for you to teach the remaining part of the chapter which we started yesterday. पर्क poiकर साіाां को सरकारं ने से पहले ही अज़िस मैंटिस में रता है क्या है सब्सक्राइब कर generational को अधिक्राइए करसे से अधिक्त परदी और शुक्त ले पती काफी लंबी लृड़ाई लेनीं से परती, मैस्स मैली की मौत पति मिस्टर मली की मौत वोती तीन महिने बाद में सरकार की नॉटिस उनको मिलता है कि उनका घर सरकार छोड़ दिया है अब आगे देखे क्या होता है उस दिन हमने यह भी पढ़ा था कि बारिश हो रही थी सोंबाल का दिन हम रिसाइड क्या था सुबर नहीं जा पाए उनका पेटा जो था वो अपने जूटी पर चला गया अब आगे देखिए और यह उतनी ही तेज होती रही शाम को भी शाम के समय भी टेज वारिश होती रही दिन में थी Monday being an auspicious day सो उम्वार का दिन जो होता है वो एक auspicious day होता है auspicious बलते है शुब को शुब या मांगलिक है ना शुब या मांगलिक तो शुब दिन था Monday का ऐसा मानना था उनका तो Mrs. Malik wanted to shift if they could Mrs. Malik चाती थी कि अगर वो जा सके तो आज ही जाए कुछ मैंने मकान में आज ही जाना है उनको इस तरह से उनने निशे किया out of consideration for his mother the son decided to shift even though it continued to rain heavily for his mothers अपनी मा की इच्छा को स्वागत करते हुए अपनी मा की इच्छा को रखते हुए रखने के लिए बेटन निशे किया to shift even though it continued to rain heavily कि वो आज ही उस नहीं में रहने जाएंगे बले ही बारिश होती ही क्यों न रहे बारिश होने के बावजूद भी वो आज ही नहीं घर में रहने के लिए जाएंगे है ना ऐसा decide किया गया they sent for a taxi उन्होंने एक टेक्सी बलवाई लेकर सेंट भेजना होता है sent for any भेजा लगातार तेज बारिश होती रही है ना लगातार बिना रुके बारिश होती रही sitting in the back seat of the car car की back seat पे बैठे हुए Mrs. Malik was lost in memories Mrs. Malik जो थी वो memories नहीं अपनी यादों में खो गई what fence she had taken what fence कितना दर्द कितनी तकलिफ हैं she had taken while the house was under construction कितनी तकलिफ हैं उसने महसूस की थी उसने ली थी जब वो घर under construction था है ना निर्माना दिन था मकान बन रहा था the days when she missed her meals वो दिन जब वो अपने meals नहीं भोजन को miss कर दिया करती थी जब उसको अपने भोजन तालने पड़ते थे कभी कभी दिन का समय दिन के समय दोफर के समय खाना नहीं खाबाती थी the days she stood in the scorching heat of the sun और सुर्य की तपा दिने वाली गर्मी वो खड़ा ही रहा करती थी सन सुरज कोई बोलते हैं सन धून कोई बोलते हैं supervising the work in progress देखते होए निरिक्षन करते होए कारिय का प्रोग्रेस नहीं कारिय के progress को कारिय की विकास को देखते होए मकान बनते होए देखती थी वह ना निरिक्षन करती थी कोई चीज खराब नहीं हो जाए ना the days she was drenched in rain और वो दिन जब वो बारिश में भीग जाय करती थी नाक्षा बनाने वाले ने, एक कर दिया था तयार कर दिया था कि मकान का रंगी चित्र तीयार कर दिया था the way it would look when completed कि वो मकान बनने के बाद कैसा दिखेगा आजकल आर्किटेक्ट जो है वो मकान के बनने से पहले उसका नक्षा त्यार कर देते हैं बनने के बाद वो कैसा दिखेगा वो दिखा देते हैं तो उसने भी ऐसे कर दिया था अब आगे देखेगा अपनी पीट को शटाएवे मारबर की पिलर पे मारबर से बना एक पिलर था वहां पे उस पिलर के पास एक औरत का तस्विर बना दी गई थी और के तकर स्विर दौरा उस घर के महिलर थी वो, elegant and graceful, शान्दार और मर्यादित तस्वीर, an image of contentment, ये एक image थी, किसकी image थी, contentment की, contentment means satisfaction, satisfaction, संतुष्टी की तस्वीर, वो महिला कैसी साड़ी में थी, किसमें, मैरून रंगी साड़ी के अंदर, मिस्स मलिक felt that the architect had painted her, उससे मिस्स मलिक ने सोचा था, कि architect ने painted her, उसी को तस्वीर में रंग दिया है, उसी की तस्वीर मना दी है, ऐसा मिस्स मलिक को उससे में आभास हुआ था, but she never wore maroon colored साड़ी, लेक वो अभी maroon रंग पहनिती नहीं थी, the figure in the sketch, however, was as a storage मिस्स मलिक, हाना कि, however, in the figure in the sketch, तस्वीर में जो महिला थी, was as a storage मिस्स मलिक, उसकी कज़गाटी वैसी थी, उसके लंबाई उतनी थी, जिस्ती मिस्स मलिक की थी, reclining against the pillar, she stood the way, मिस्स मलिक used to stand, उसमें दिखाए का था, मिस्स मलिक जो थी, वो भी उसी तरह से खड़ी हुआ कर थी, जैसे तस्वीर में उस वरत को खड़ा किया गया था, मिस्स मलिक saw the figure in this case that would go and stand before the dressing table many a time, मिस्स मलिक जो थी, उस तस्वीर को ले जाती थी, देखती थी तस् dressing table के सामने अपने आपको देखा करती थी, कि वो किस प्रकार से खड़ी होती थी जिस प्रकार से उस तस्वीर मेला खड़ी थी, उस इंदाज में जाके वो भी table के सामने खड़ी हो जाया करती थी, dressing table के सामने, she thought that she must show that case to her daughter-in-law sometime, she thought, उसने सोचा था, that she must show, उसको दिखान आपको दिखाएगी to her daughter-in-law, अपने पुत्र वदू को अपने बेटे की ब्याने के बाद उसकी प्रत्नी को sometime किसे समय, बहुष्य में किसे समय, वो तस्वीर को अपनी बहु को दिखाएगी, ऐसा वो सोचा करती थी, her daughter-in-law was sitting on the front seat with her husband, उसकी daughter-in-law जो थी, उनकी पुत्र वदू जो थी, अब वर्तमान में आ गई, वो अभी तक वियाद कर दी थी, पिछले जमान की बाते, जब वो मकान में बनाती किती तक्लिफ में रही थी, कैसे आर्केटेक्न उसका तस्वीर में बना दे कर दी थी, लेकिन अब वो वर्तमान में आती है, उसकी बहु बैटी भी थी, कहां पे, अपने पती के साथ आगे की सीट में, आगे की सीट के ऊपर, कहां जा रहे थे, वो अपने नए मकान में रहने के लिए जा रहे थे, moving the rear view glass of her car towards her, moving, घुमाते हुवे, rear view glass, पीछे देखने का शिशा, गाड़ी के अंदर एक पीछे देखने का शिशा होता है, उसका शिशे को अपनी तरब घुमाते हुवे, she stared, started repainting her lips, उसने started नहीं शुरू कर दिया, क्या शुरू कर दिया, repainting, रंगना, दुबारे से रंगना, किसको अपने होटों को, अपने होटों पे lipstick लगाने शुरू कर दी, अब Mrs. Malik उसको देखके सोचती है, अपनी पत्रवदी को देखके सोचती कि वह अपनी घर पे जाते समया होटों को रंगने के जरूरत क्या थी समया, एड़ अब मोस्ट धे वड़ एट और देन गोटो स्लिप, जाद गर पे जाके खाना खाना था और उसके बाद में गोटो सिलिप सोने जाना था, इस्टेंज बड़े अजीब होते हैं आज कल की लड़किओं के अधुनी नभय तरीके रोट तरीके बड़े हैं, and how the girl talked और लड़के आ बाते कैसे करती है कैसे बाती करती तो समय she was zebraing incessantly incessantly लगाता जो थी वो बोले जारी थी jember जबर यहानी बगबग करते रहना है ना बड़े बड़ाते रहता लगाता बगबग करते रही थी why must she talk with her husband in English आगे Mrs. Malik सोस्ते बला उसको अपने खुद के पती से English में बात करने के जूरत है अंग्रे जी में अपने पती से वो बात क्यों कर रही क्या आवाशिता पड़ गई है Mrs. Malik had not picked up English Mrs. Malik को कभी English समझ नहीं आई थी अंग्रे जी में थोड़ी कमजोर थी She had failed in this only She had accomplished everything else in life इसके अलावा उसने पूरा हर काम में वो पूर्ण थी हर काम को उसने करिया था क्यों English बोलने के सिवाई She learned ballroom dancing यहां तक उसने ballroom dancing भी सीख ली थी बॉल नर्ते को भी बोलते हैं आदूरी नर्ते जो पश्ची में देशों में किया जाता है उसने सीख लिया था पश्ची मिया धनादे फरिवार के लोगों में किया जाता है उसके अलावा Suddenly It occurred to Mrs. Malik That may be figure painted by the architect Was that of her daughter-in-law Was that of her daughter-in-law आचानक ही ऐसा लगा It occurred to Mrs. Malik Mrs. Malik को लगा That may be the figure painted by the architect Was that of her daughter-in-law कि वो architect ने जो तस्वीर बनाई थी तो नहीं थी How could that be लेकिन ऐसा कैसे हो सकता था She was nowhere on the scene When the plan of the house was prepared वो तो कहीं भी थी नहीं Nowhere नहीं कहीं नहीं थी On the scene The shepetal पर When the plan of the house was prepared जब वो माकान की planning कर रहे थे But then लेकिन तभी She was wearing a maroon colored sari That the figure in the sketch had लेकिन तभी उसने देखा उसने मेरून कलर के साड़ी पहन रखी थी उस figure में भी जैसी पहन रखी उस औरत ने जैसी तस्वीर में उस महिला ने साड़ी पहन रखी थी वैसी रंगी मेरून कलर के साड़ी उसकी पुतर वद होने पहन रखी थी Yes, it was maroon color हाँ, ये maroon color ही था ये maroon रंगी था Mrs. Malik never liked maroon color और Mrs. Malik को कभी भी maroon color अच्छा नहीं लगा था It was too loud for her taste ये उसके test के मताबिक नहीं था उसके पसंद के अनुरूप नहीं था It was girls like her daughter-in-law who were fond of maroon color ये तो लड़कियां होती हैं उसके पुत्रवदूग जैसे आदूनिक लड़कियां who were fond of fond of her पसंद करती जो पसंद करती थी maroon color को तो इस तरह से Mrs. Malik सोच रहे है अपने पुत्रवदूग के बारे में She can never wear maroon surely वो कभी भी maroon color नहीं पहन सकती निशित रूप से said Mrs. Malik to herself अपने आप के लिए अपने आप से Mrs. Malik कहती है I wish she could also work as hard as I did अब वो मनी मन कुट रही है I wish मैं सोचती हूँ कि she could also work उसको काश मेरे जितना काम करना चाहिए था काश वो काम कर पाती मेरे जितना as hard as I did उतना कठी जितना मैंने किया I had every brick of the house led before my eyes सामने every brick बोलते हैं प्रते इक इट को प्रते इक इट को मैंने अपनी आँखों के सामने रखा हुआ देखा है रखे जाता देखा है in sun sun यानी धूप में and rain बारिश में भी हर मौसम उसने खड़े होकर काम करवाया था I stood on the site supervising the construction from early in the morning till late in the night आगे वो सोचती है कि I stood मैं खड़ी होया करती थी खड़ी रहा करती थी साइट के उपर supervising यह नी देखते हुवे the construction निर्मान कर्या को from early in the morning जल्दी सुबह से लेकर till late in the night देर रात तक many a time भूद बार अने बार I help the mason with mortar and bricks bricks मैंने मदद की थी किसकी मदद की थी mason's की मिस्टियों की किससे with mortar mortar बलते हैं cement का और बजरी का मिश्रण and brick इंटे तो इंटों से और cement बजरी के मिश्रण से मैंने कई पर मिस्टियों की मदद भी की थी many time I hauled the rubber pipe and spread water on the plaster wall आगे वही भी सोच थी many times भूद बार मैंने haul the rubber pipe rubber की pipe को पकड़े रखा और श्प्रेट एन छिड़का पानी छिड़का plaster की दिवारों पे cement पे पानी चिड़कते हैं तो मैंने छिड़का भी किया था cement की दिवारों पे ताचि उनको तर्क किया जा सके then there is the house इसी सोच में कश्मा कश्मे वहां पों में वो सब पहुंच आते हैं he is at the house घर पे पहुंच आते हैं his son drove the car straight to the porch and her daughter-in-law jumped out of it and there she stood reclining against the marble pillar on the veranda वो घर पहुंच आते हैं his son उसका बेटा draw the car straight to the porch यहां पे हर आना चाहिए है Mrs. Malik के लिए तो उसका बेटा जो है Mrs. Malik का वो क्या करता है वो गाड़ी सीदे अपने porch के अंदर ले जाता है and her daughter-in-law jumped out और इसकी daughter-in-law जो है वो बाहर निकलती गाड़ी से कुट के उतरती है and there is two declining against the marble pillar on the veranda और जाके marble के pillar के पास में अब टिक कर खड़ी हो जाती है सारा लेकर खड़ी हो जाती है exactly the way the architect had painted the figure in the sketch कैसे खड़ी होती है exactly the way ठीक उसी अंदाज में ठीक उसी तरीके से जैसा कि architect ने पैंट कर रखा ताचितर में दिया था तस्विर बनाई थी उस sketch में ठीक वैसे ही जाके खड़ी हो जाती है Mrs. Malik felt a wrench in her heart Mrs. Malik को अपने जिल में एक जटका सा महसूस होता है maybe the architect had mocked her उसको लगा कि हो सकता है कि architect ने शायद उसका मुझाक बनाया होगा मॉग डेटर उसको चिड़ाया होगा ऐसा वो सुचती है इस्टेंडिंग ऑन दवरेंड़ा ना ब्रामदे में खड़े होते होगे क्लोज तुद पिलर प्राइंग तुअ कवर हर एलबॉरेट हेर्डू विद दो मेरून कलर सारी हार डॉर्टर निलाव उस गिविंग इंस्ट्रेक्शन तुदा सर्वेंड्स अबाउड द लगेज इन दा टैक्सी फॉलंग दकार तो रामदे में खड़े होते हैं वो पिलर के पास खड़े होगे जाके वो और उसने क्या किया कोशिश करने लगी कवर करने की धकने की अपने विस्तित किये गए नॉक्रो को डेे हेरते हैते हेर्टु को बाल को केसे हिने को इन्यास को इन्यास विद तसाड़ी मेरुन कलर इकटी के पल में पल यह-पल्लें शॉसकी बाद लॉह हो थी वो instruction दे रही थी निर्देश दे रही थी किसको नौकरों को इसके बारे में about the luggage समान के बारे में जो कि in the taxi following the car taxi में समान आ रहा था ना कर के पीछे पीछे उस taxi में समान उतारने के लिए नौकरों को निर्देश दे रही थी the luggage had been removed from the taxi, luggage जो था taxi से उतार लिया गया, the taxi driver drove away after having been paid और taxi driver को भेज दिया गया, paid करने के बाद उसको किराई चुकता करने के बाद में Mr. Malik was still sitting on the back seat of the car Mrs. Malik जो थी, वो अभी बैठी हुई थी कहाँ पे, car की फिरली सीट पर, she had a strange sinking sensation और उसके मुनमें एक sinking sensation था, एक संसनाड थी, ढूपती संसनाड then had son and daughter-in-law entered the house, तब उसके बेटे ने, उसके पत्ति ने, पुत्र वदू ने entered यानि प्रवेश के लिया घर के अंतर, they put on the lights one by one, उन्होंने one by one यानि एक के बाद एक, put on यानि जला दी थी, the lights यानि रोशनी, light जला दी थी, every room was lit up, पर ते कमरा lit up यानि रोशन हो गया था, यहना प्रकास से भर गया था, Mrs. Malik looked on wide-eyed, Mrs. Malik ने अपनी आखों को विशाल करके बड़ा करके देखा, अपनी खुली आखों से देखा, इस्टिल सेटिंग इन दे बैक सीट अर कार, अपी भी वो कार की बैक सीट पे बैटिवी थी, in her excitement, nobody seemed to have remembered to open the door for her to wait, it was done, in the excitement, excitement नही उतेजना, नए घर में आने को उतेजना में, nobody seemed, ऐसा लगा कि किसी ने धान नहीं दिया, किसी ने देखा, to have remembered, किसी को याद नहीं आया, to open खोलना, दरवाजा उसके लिए, the way it was done, जैसे कि ये घटित हुआ था, जैसे कि घटना करम हुआ था, ऐसा लगा कि नए घर में आन खोला, उसने दरवाजा उसने खोला, कार का दरवाजा उसने खोला, a drive in the evening always makes me go to sleep, the mother spoken in the evening, अब मा जो है बोली, जैसे दरवाजा खोला बेटे ने, उसके मा को बोला, उसने बाहर निकलने के लिए, उसने spoke ने बोला, क्या बोला, विस पर फुस्पसा आते हुए, क्या फु आते हुए, शाम के समय में की जाने वाल यात्रा जो है, वो हमेशा मुझे नींद ला देती है, मैं सो जाती हूँ, जब क्यों सो ही नी थी, her daughter-in-law had also come out, उसकी पुत्रवदू जो थी, वो भी भार आ चुकी थी, everyone was laughing, हर को हसरा था, Mrs. Malik's daughter-in-law was standing against the marble pillar on the veranda again, और Mrs. Malik's daughter-in to cover her hairdo with her maroon color sari, और उसने फिर से अपने maroon color sari से अपने बालों को ढखने का प्रियास किया, प्रियास कर रही थी, अपने, क्या बलते हैं, पल्लू को सिरे पे ले रही थी, I am not eat, going to eat, Mrs. Malik कहती है कि मैं खाना खाने नहीं जा रही हूँ, I have no appetite, मुझे appetite नहीं, भूग, नहीं है, ऐसा Mr. Malik ने कहा, I would like to sleep, मैं सोना पसंद करूंगी, the servants had let dinner on the table, no crow ने खाना लगा दिया था टेवल के उपर, then you better retire to your room, तब बेतर होगा कि आप अपने कमरे में चली जाएं, अगर आप खाना नहीं खा रही हैं, तो आप सोने चली जाएं, है ना, ऐसा कहा, किस ने पुत्र वदू ने कहा, pointing इशारा करते वे, to room, एक कमरे की तरफ, और वो कमरा कौन सा है, देखिएगा कमरा है, 10 by 8, 10 by 8 का कमरा, and her son conducted Mrs. Malik to eat, और उसका बेटा Mrs. Malik का बेटा जो है, वो अपनी मा की बाहों को पकड़के, मा की हाथ को पकड़के, ले जा रहा है, कमरे की तर रही है, उन इंदा महसुस कर रही थी, वो Mrs. Malik shook her head again, Mrs. Malik ने फिर से अपना सिर्ह लाया, but what was wrong with it, लेकिन उसके साथ गलत क्या था, her husband had already gone, उसके पती जो थे, वो पहले ही जा चुके थे, कहां जा चुके थे, उनकी मौत वा चुकी थी, she, she would follow him, और वो भी उनके पीछे प we must do it, एक दिन तो ऐसा होना ही है, उसको भी एक दिन मरना ही है, I thought it could be my mother-in-law's room, and after her it might be converted into a store, the words re-caught in her Mrs. Malik's ears, अब Mrs. Malik के कानों में अपनी कहे गए शब्द, आपको पीछे याद होगा, आपने पढ़ा था पिछे एक वीडियो में, Malik शूरू में बोलती है, किससे बोल दस बाई आट का होना चाहिए, कमरा आट बाई दस का होना चाहिए, है ना, और इस कमरे को हम पहले सासु मा के लिए रखेंगे, हमारी सास के मर जाने के बाद उसमें, हम इसको स्टोर रूम बना लेंगे, ऐसा बार-बार दुराती है, अब उसको, इस वर्द, यही शब्द रीकोड़ ने, बार-बार गुंजित हो रहे थे, गुंजाई मान हो रहे थे, गुंज रहे थे, उसके कानों में, क्या गुंज रहे थे, आई थोर्ट मैंने सोचा कि इट कुड़ बी माई बदर इनलाज रूम, यह मेरी सास का कमरा हो सकता है, होगा, एंड आफटर हर उसके दिमाग में बार-बार गुम रही थी, and then she heard her daughter-in-law's comments, और तभी, उसने अपने daughter-in-law के comment को सुना, टिपणी को सुना, क्या बोलती है उसने पत्नी, उसकी पुत्रवदू, अपने पत्नी से बोल रही हो, the house is otherwise very well planned, इस घर को अलाकि बहुत अच्छे से बनाया गया है, इस घ I would like to have a big enough store, मुझे एक बड़ा store room चाहिए, ये शब्त किसके है, ये Mrs. Malik के पुत्रवदू के है, जो अपने पती से बात कर रही है, कि मुझे इस घर में कोई कमी ने लगी, सिवाए एक store room के, इसमे store room नहीं है, और मुझे चाहिए एक बड़ा store room, Mrs. Malik heard it, Mrs. Malik ने ये बात शुनी, Mrs. Malik ने शब्स सुने, and she felt as if, और उसे महसूस किया, जैसे की she was sinking, वो डूब रही थी, deep गहराई में, and deep और गहराई में, into a bottomless well, एक bottomless वोलते हैं, जिसका तहनी हो, एक बेतल, बिना तल के well में, कोई में, गिरती जा रही थी, गिरती जा रही थी, गिरती जा रही में, KS Google ने लिखावा एक कहानी जो है, यह room 10 by 8 वो पूरी होती है, मैं उम्मीद करता हूँ आपको, यह कहानी पसंद आई होगी, समझ में ही होगी, वीडियो चल लगे, इसको like, share, subscribe करा मत बुलना, और पढ़ते रहना, और अगले class में मिलते हैं, एक नए chapter के साथ में, त